नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में सिटी बजाओ स्कूल बुलाओ कार्यक्रम को लेकर 11 जनवरी को सोशल मीडिया पर चलेगा महाअभियान। झारखंड के सरकारी स्कूलों में बच्चों की उपस्थिति बढ़ाने के उद्देश्य से शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की अनूठी पहल सिटी बजाओ उपस्थिति बढ़ाओ के व्यापक एवं सकारात्मक परिणाम को देखते हुए 11 जनवरी की सुबह सभी जिलों में स्कूल आते हुए बच्चों की सीटी बजाती हुई तस्वीर या वीडियो हैशटैग सिटी बजाओ को टैग करते हुए पोस्ट किया जाएगा। इस सोशल मीडिया महाअभियान में राज्य के प्रत्येक जिले के जिला शिक्षा पदाधिकारी, जिला शिक्षा अधीक्षक, क्षेत्र शिक्षा पदाधिकारी, अनुमंडल शिक्षा पदाधिकारी, प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी, प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारी, प्रखंड साधन सेवी, संकुलन साधन सेवी, शिक्षक, छात्र छात्राएं, अभिभावक आदि अनिवार्य रूप से भाग लेंगे। इस महाअभियान में समाज के प्रबुद्ध जन, मुखिया, स्कूल प्रबंधन समिति के सदस्य, नागरिकों एवं जनप्रतिनिधियों को भी भाग लेने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। इसके अलावा सरस्वती वाहिनी की सदस्य एवं माता समिति के सदस्य भी इसमें शामिल होंगी। बता दें, सिटी बजाओ स्कूल बुलाओ महाअभियान को लेकर मंगलवार को शिक्षा सचिव के रवि कुमार के निर्देशानुसार विभिन्न जिलों में 11 जनवरी 2024 के सोशल मीडिया महाअभियान को देखते हुए अहम बैठक की गई। JSSC CGL परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड जल्द जारी करेगा आयोग। झारखंड राज्य कर्मचारी चयन आयोग ने झारखंड सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा सीजीएल 2023 को लेकर अहम अपडेट दिया है। परीक्षा 28 जनवरी और 4 फरवरी को होनी है। इसके लिए आयोग ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। बताया गया है कि एडमिट कार्ड जेएसएससी की आधिकारिक वेबसाइट पर जल्द ही जारी कर दिया जाएगा। तारीखों की घोषणा भी कर दी गई है। मालूम हो कि पूर्व में आयोग ने परीक्षा लेने में असमर्थता जताई थी। इसके कारण 16-17 दिसंबर को होने वाली परीक्षा स्थगित कर दी गई थी। अबुआ आवास के लिए आए आवेदन किए जा रहे रिजेक्ट। राज्य सरकार की नई योजना अबुआ आवास को लेकर विभिन्न पंचायतों में आरोप प्रत्यारोप चल रहा है। योजना को लेकर सरकार आपके द्वार शिविरों के माध्यम से कोडरमा में उनचास हजार लोगों ने आवेदन किए थे, लेकिन पंचायत स्तर पर मुखिया के नेतृत्व में गठित दल द्वारा सत्यापन के उपरांत करीब उनतीस हजार लाभुकों को अयोग्य करार कर दिया गया है, जिससे जिले के हर पंचायत में भारी विवाद उत्पन्न हो गया है। ग्रामीण स्तर पूर्व से पीएम आवास के लिए एक लाख तीस हजार ही दी जाती थी, लेकिन राज्य की योजना में राशि बढ़ाकर दो लाख किया गया है। इससे लाभ के लिए आवेदन देने वालों की तादाद काफ़ी अधिक हो गई है। अब जिला स्तर पर मात्र पैंतालीस सौ आवास का ही लक्ष्य दिया गया है। ऐसे में लाभ के लिए लंबी वेटिंग लिस्ट तैयार की जाएगी।
केंद्रीय जांच एजेंसियों के समन पर सीधे पेश नहीं होंगे राज्य के अफसर। Jharkhand की सोरेन सरकार के पदाधिकारी अब राज्य के बाहर एजेंसियों ईडी, सीबीआई, एनआईएस, आयकर समेत अन्य के समन या नोटिस पर सीधे उपस्थित नहीं होंगे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में मंगलवार को मंत्रिमंडल की बैठक में इस संबंध में फैसला लिया गया। मंत्रिमंडल ने इस संबंध में एसओपी को मंजूरी दी है। फैसले के मुताबिक अब अगर राज्य सरकार के पदाधिकारियों को राज्य के बाहर की किसी भी एजेंसी से समन या नोटिस मिलता है तो इसकी सूचना अपने विभागीय प्रधान को देनी है। विभागीय प्रधान का यह दायित्व तो होगा कि बिना किसी विलंब के ऐसे मामलों की तथ्यपरक सूचना मंत्रिमंडल सचिवालय व निगरानी विभाग को उपलब्ध कराए। निगरानी विभाग को ऐसे मामलों के लिए नोडल विभाग बनाया गया है। नोडल विभाग सूचना प्राप्त होने पर प्रस्तुत तथ्यों के आलोक में आगे की कार्रवाई के लिए विधि या कानूनी परामर्श लेगा। वित्त रहित शिक्षा कर्मियों ने सौंपा ज्ञापन, आज शैक्षणिक हड़ताल। वित्त रहित शिक्षा संयुक्त संघर्ष मोर्चा ने मंगलवार को मुख्यमंत्री और मुख्य सचिव को अपनी मांगों का ज्ञापन सौंपा है। अनुदान की राशि में बढ़ोतरी को लेकर गठित कमेटी के अनुशंसा को एक वर्ष तक रोक कर रखने, उस पर कोई विभागीय कार्रवाई नहीं करने, मंत्रिपरिषद की सहमति नहीं लेने को लेकर ज्ञापन दिया है। अब मोर्चा के आह्वान पर बुधवार को राज्य भर के वित्त रहित 1250 शिक्षण संस्थानों में शैक्षणिक हड़ताल रहेगा। शिक्षक व शिक्षकेतर कर्मी संस्थान के बाहर ही धरना पर बैठेंगे और पठन पाठन ठप करेंगे। ज्ञापन में कहा गया है कि मोर्चा के प्रतिनिधि विभागीय सचिव के रवि कुमार से अनेकों बार मिला और कमेटी की अनुशंसा पर अविलंब कार्रवाई करने का आग्रह किया। शिक्षा सचिव ने अधीनस्थ पदाधिकारियों को निर्देश भी दिया, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई। मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति के लिए आज से कर सकेंगे आवेदन। मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति योजना के लिए विद्यार्थी 10 से लेकर 17 जनवरी तक आवेदन कर सकेंगे। यह छात्रवृत्ति 2022 और 23 में आयोजित मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति योजना की परीक्षा में पास छात्र छात्राओं को दी जाएगी। इन्हें द्वितीय और प्रथम छात्रवृत्ति का भुगतान किया जाना है। वैसे आवासीय विद्यालय जहां रहने व खाने पीने की व्यवस्था सरकार की जाती है, वहां विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति की पचास फीसदी राशि मिलेगी। इसके लिए झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने निर्देश जारी कर दिया है। जैक के अध्यक्ष डॉक्टर अनिल कुमार महतो के आदेश पर जैक सचिव एच डी तिग्गा ने स्पष्ट किया है कि 17 जनवरी तक छात्र छात्राओं द्वारा आवेदन भरे जाने के बाद स्कूल 20 जनवरी तक डीईओ ऑफिस में इसे जमा करेंगे। रांची में छह राष्ट्रीय स्कूल खेल 17 जनवरी से 19 फरवरी तक। School games federation of India छह राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं की मेजबानी रांची को मिली है। 17 जनवरी से 19 फरवरी तक ये आयोजन रांची के मेगा स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स में होंगे। शुरुआत 17 से 21 जनवरी के बीच फुटबॉल प्रतियोगिता से होगी। इसके बाद 28 से 28 जनवरी के बीच कबड्डी और वुशु प्रतियोगिता होगी। 31 जनवरी से 4 फरवरी तक खो खो, 8 से 12 फरवरी तक साइकिलिंग और 15 से 19 फरवरी तक स्ट्रेचिंग चैंपियनशिप होगी।
इसमें देश भर से स्कूली स्तर के खिलाड़ी भाग लेंगे। यह जानकारी जेईपीसी की राज्य परियोजना निदेशक किरण पासी ने मंगलवार को जेईपीसी में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में दी है। उन्होंने बताया है कि खिलाड़ियों को खेलगांव परिसर में ठहराया जाएगा। पूरी व्यवस्था के लिए आयोजन समिति का भी गठन किया गया है। Jharkhand प्रदेश जनजाति सुरक्षा मंच रांची में 4 फरवरी को रैली का करेगा विरोध। Jharkhand प्रदेश जनजाति सुरक्षा मंच के पदाधिकारियों और ग्रामीणों की बैठक नगड़ी के चेट्टे बांदू बेड़ा गाँव में मंच के प्रदेश सह संयोजक हिंदवा उरांव की अध्यक्षता में हुई। बैठक में 4 फरवरी को रांची में होने वाली रैली का विरोध करते हुए इसमें आदिवासी समाज के लोगों से शामिल नहीं होने का आग्रह किया गया। हिंदवा उरांव ने कहा है कि हम लोगों द्वारा रांची में कुछ दिन पूर्व की गई डिस्टिंग रैली के सफल आयोजन से घबराकर इस तरह की रैली की जा रही है। बैठक में प्रखंड सह संयोजक विकास उरांव ने कहा है कि जनजाति सुरक्षा मंच Jharkhand प्रदेश द्वारा Jharkhand के सभी जिलों में डिस्ट्रिक्ट कार्यक्रम करने जा रहा है। कार्यक्रम के माध्यम से जिले के डीसी और राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को ज्ञापन सौंपा जाएगा। वहीं अपनी मांगों को Jharkhand सरकार के पास कराकर इसे केंद्र सरकार और राष्ट्रपति के पास भेजा जाएगा। Jharkhand के 31 अफसरों को मिलेंगे राज्यपाल व मुख्यमंत्री पुलिस पदक। Jharkhand में मिलने वाला राज्यपाल पदक, मुख्यमंत्री पदक व Jharkhand पुलिस पदक 31 पुलिस अफसर और पुलिसकर्मियों को मिलेगा। मंगलवार को गृह विभाग ने इसकी अधिसूचना जारी की है। जैप चार बोकारो के कमांडेंट अश्विनी कुमार सिन्हा, आईटीएस रांची के इंस्पेक्टर असित कुमार मोदी, एसटीएफ के आरक्षी सचिन सुब्बा और आरक्षी राजू सिंह छेत्री इसमें शामिल हैं। नहीं हो सकता गांडे विधानसभा उपचुनाव, भाजपा ने रखा पक्ष। प्रदेश भाजपा अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी के नेतृत्व में प्रदेश भाजपा के एक प्रतिनिधिमंडल ने मंगलवार को राजभवन जाकर राज्यपाल से मुलाकात की। साथ ही पिछले दिनों गांडे विधानसभा उपचुनाव कराए जाने की स्थिति में उत्पन्न होने वाले संवैधानिक संकट से संबंधित भेजे गए पत्र की चर्चा की। नेताओं ने कहा है कि गांडे विधानसभा क्षेत्र का उपचुनाव नहीं हो सकता है। मुलाकात के बाद मीडिया से बात करते हुए श्री मरांडी ने कहा है कि सत्ता पक्ष के एक विधायक जो गांडे विधानसभा क्षेत्र का प्रतिनिधित्व कर रहे थे, उनको मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने दबाव देकर सीट इस्तीफा कराया। उन्होंने कहा है कि सरफराज अहमद पूरी तरह स्वस्थ हैं, वे देश से बाहर भी नहीं जा रहे। ऐसे में उनका इस्तीफा अकारण नहीं हुआ, बल्कि मुख्यमंत्री अपनी जेल यात्रा के पूर्व लालू प्रसाद की तर्ज पर अपनी पत्नी कल्पना सोरेन को मुख्यमंत्री बनाना चाहते हैं। प्रतिमाओं को विखंडित करने के आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग। रांची के बरियातू स्थित मंदिर में रविवार की देर रात प्रतिमाओं को खंडित करने और चोरी के मामले में आक्रोशित लोगों ने मंगलवार को फिर से विरोध प्रदर्शन किया। आक्रोशित लोग हंगामा करते हुए मंगलवार की सुबह हाउसिंग चौक पर धरना पर बैठ गए और आरोपी की गिरफ्तारी की मांग करने लगे। इस दौरान विरोध प्रदर्शन करते हुए धार्मिक नारेबाजी भी की है। आक्रोशित लोगों का कहना था कि सोमवार को विरोध प्रदर्शन के बाद 24 घंटे के अंदर आरोपी को गिरफ्तार करने का आश्वासन दिया गया था, लेकिन अभी तक आरोपी की गिरफ्तारी नहीं हुई है।
Jharkhand के सभी जिलों में 11 से 17 जनवरी तक चलेगा सड़क सुरक्षा सप्ताह। पूरे Jharkhand में राष्ट्रीय सेवा योजना, नेहरू युवा केंद्र, यातायात पुलिस एवं परिवहन विभाग के संयुक्त तत्वाधान में 11 जनवरी से सड़क सुरक्षा सप्ताह का आयोजन किया जाएगा। 17 जनवरी 2024 तक चलने वाले इस अभियान को लेकर मंगलवार को रांची जिला में बैठक भी हुई है। ट्रैफिक डीएसपी जीतवाहन उरांव की अध्यक्षता में आयोजित इस बैठक में निर्णय लिया गया है कि 10 जनवरी को रांची जिला के विभिन्न कॉलेजों में कुल 150 एनएसएस स्वयंसेवकों के लिए यातायात जागरूकता प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। वहीं 11 जनवरी को रांची के कचहरी चौक स्थित ट्रैफिक डीएसपी कार्यालय परिसर से यातायात जागरूकता को लेकर प्रभात फेरी निकाली जाएगी। कोल्हान का पंचानवे प्रतिशत इलाका नक्सलियों के प्रभाव से मुक्त। चाईबासा जिले के कोल्हान में टोटो और गोइलकेरा थाना का करीब पंचानवे प्रतिशत इलाका नक्सलियों के प्रभाव से सुरक्षा बलों ने मुक्त करा लिया है। अब इन इलाकों में नक्सलियों द्वारा लगाए गए आईडी को बरामद कर निष्क्रिय करना पुलिस के लिए चुनौती रह गई है। जिन इलाकों को पुलिस ने नक्सलियों से मुक्त कराया है, उन इलाकों में पूर्व में पुलिस को प्रवेश करने से रोकने के लिए नक्सलियों ने आईडी लगाया था। हालांकि अभियान के दौरान पुलिस 120 से ज़्यादा आईडी बरामद कर नष्ट कर चुकी है। इन्हीं आईडी को सर्च करने के दौरान पूर्व में विस्फोट की कुछ घटनाएं भी हो चुकी है। इधर टोटो और गोइलकेरा थाना क्षेत्र में सक्रिय सेंट्रल कमेटी के नक्सली अब सरंडा के जंगल में शिफ्ट हो गए हैं। इस कारण पुलिस अब अभियान चलाने के लिए सरंडा के जंगल में विशेष रूप से ध्यान केंद्रित कर रही है। क्रिप्टो करेंसी में निवेश के नाम पर 29 लोगों से 4 करोड़ की साइबर फ्रॉड। क्रिप्टो करेंसी में निवेश के नाम पर 29 लोगों से 4 करोड़ रुपए का साइबर फ्रॉड करने का मामला सामने आया है। Jharkhand में इतनी रकम के साइबर फ्रॉड का यह संभवतः पहला मामला है। इस मामले में धनबाद के नंद किशोर महतो सहित 29 लोगों ने सीआईडी के रांची स्थित साइबर थाना में शिकायत की है। इसमें कहा गया है कि आरोपे और ब्लॉक पे वेबसाइट के जरिए क्रिप्टो करेंसी में निवेश कराने के नाम पर 4 करोड़ रुपए से ज़्यादा का साइबर फ्रॉड किया गया। शिकायत में बिहार के मुजफ्फरपुर जिले के एमआईटी निवासी शशि शंकर कुमार, दिल्ली के विकासपुर निवासी अमित जायसवाल द्वारा क्रिप्टो करेंसी में निवेश के नाम पर ग्रुप चलाया जा रहा था। अनाज नहीं बांटने पर डीलरों पर गिर सकती है गाज। बीपीएल कार्डधारियों को प्रति कार्ड पर एक किलो चना दाल जनवरी माह से मिलने जा रहा है। इसके लिए जिला आपूर्ति विभाग को आवंटन प्राप्त हो चुका है। राज्य सरकार द्वारा जिला को दो लाख अट्ठाईस हजार दो सौ छियासी किलो यानी बाईस सौ बयासी क्विंटल चना उपलब्ध हो चुका है। जांच का नमूना रांची भेजा गया है। रिपोर्ट मिलते ही पीडीएस दुकान के माध्यम से राशन कार्डधारियों को चना दाल मिलना शुरू हो जाएगा। उक्त बातें जिला आपूर्ति पदाधिकारी अमर प्रसाद ने कही है। अब ऐसे में सवाल यह है कि आखिर चावल, गेहूं या चना दाल कैसे कार्डधारियों को मिलेगा, क्योंकि जिले के करीब 150 से अधिक पीडीएस डीलर 1 जनवरी से ही अनिश्चितकालीन हड़ताल पर हैं।
चावल गेहूँ के साथ चना दाल भी मिलेगा, 15 जनवरी तक वितरण करने का निर्देश। खरसावां जिला आपूर्ति पदाधिकारी झुन्नू कुमार मिश्रा ने मंगलवार को प्रखंड कार्यालय के सभागार में प्रखंड के सभी डीलरों के साथ समीक्षा बैठक की है। बैठक के दौरान डीएसओ ने सभी डीलरों से दिसंबर माह का राशन एवं अप्रैल माह का ग्रीन कार्डधारी लाभुकों का चावल 15 जनवरी तक वितरण करने की बात कही। इसके साथ ही प्रत्येक परिवार को एक किलोग्राम चना दाल का वितरण करने का निर्देश दिया है। बैठक के दौरान प्रखंड विकास पदाधिकारी प्रधान मांझी, प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी, गोदाम इंचार्ज दीपक कुमार महतो सहित प्रखंड के सभी पीडीएस दुकानदार मौजूद थे। बाबा बागेश्वर के कार्यक्रम को लेकर पलामू में प्रशासन की अहम बैठक। बागेश्वर धाम के पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के चैनपुर के ओरनार में प्रस्तावित हनुमंत कथा कार्यक्रम को लेकर उपायुक्त शशि रंजन ने बुधवार को एक उच्च स्तरीय बैठक आहूत की है। इस दौरान पुलिस अधीक्षक, नगर आयुक्त, सदर एसडीओ सहित अन्य कई वरीय अधिकारी वांछित प्रतिवेदन के साथ उपलब्ध रहेंगे। मालूम हो कि कार्यक्रम की अनुमति को लेकर Jharkhand उच्च न्यायालय में सुनवाई की जा रही है। प्रस्तावित बैठक को लेकर आयोजन समिति के संयोजक सह निवर्तमान महापौर अरुण शंकर ने खुशी ज़ाहिर की है। साथ ही जिला प्रशासन पर समीक्षा के बाद बागेश्वर धाम धीरेन्द्र शास्त्री सरकार को पलामू में कथा कराने की अनुमति देने की उम्मीद प्रकट की है। मौसम विभाग, मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद का कहना है कि बादल छटने के बाद तापमान में कमी होगी और 11 जनवरी के बाद एक बार फिर न्यूनतम तापमान में कमी होगी। वहीं दूसरी ओर राज्य के उत्तरी हिस्से देवघर, दुमका, गोड्डा, पाकुड़, जामताड़ा, गिरिडीह और साहेबगंज में कहीं कहीं घना कोहरा छाए रहने का पूर्वानुमान है और इसे लेकर मौसम विज्ञान केंद्र रांची ने येलो अलर्ट जारी किया है। राजधानी में 10 जनवरी को आंशिक बादल छाए रहने का पूर्वानुमान है। वहीं 11 और 12 जनवरी को सुबह में कोहरा या धुंध और बाद में आसमान साफ रहेगा, जबकि मौसम शुष्क बना रहेगा। पिछले 24 घंटे के मौसम की बात करें तो राज्य में मौसम शुष्क बना रहा। राज्य के उत्तरी हिस्से में कहीं कहीं घना कोहरा छाया रहा। लालू यादव की राह पर हेमंत, राज्यपाल से मुलाकात के बाद बाबूलाल ने कह दी बड़ी बात। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन की चेन्नई से वापसी के साथ ही प्रदेश की राजनीतिक गतिविधियाँ तेज हो गई है। मंगलवार को भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी के नेतृत्व में एक शिष्टमंडल ने उनसे मुलाकात किया। बाबूलाल ने कहा है कि गांडे विधानसभा क्षेत्र में उपचुनाव नहीं कराया जा सकता। उन्होंने इससे संबंधित पत्र चुनाव आयोग को भेजने का आग्रह करते हुए कहा है कि सत्ता पक्ष राज्य में संवैधानिक संकट खड़ा करना चाहता है। लालू प्रसाद की तरह हेमंत सोरेन अपनी पत्नी को सीएम बनाना चाहते हैं। इसी वजह से एक स्वस्थ विधायक का दबाव में इस्तीफा कराकर सीट खाली कराया गया है। पलामू में चालकों का विरोध, मूक दर्शक बनी रही पुलिस। बस और ट्रक चालकों के लिए बनाए गए हिट एंड रन कानून में संशोधन के बाद देश भर में इसका विरोध हो रहा है। चालकों के देशव्यापी हड़ताल के बाद केंद्र ने कानून पर विचार करने की बात कही, जिसके बाद चालकों ने हड़ताल तो वापस ले ली, लेकिन जगह जगह पर चालकों का विरोध जारी है।
पलामू के छतरपुर में भी इस कानून के विरोध में चालकों ने उदयगढ़ मोड़ पर फोर लेन बाईपास एनएच अंठानवे को जाम कर दिया। हालांकि जाम की सूचना मिलने पर छतरपुर थाना प्रभारी शेखर कुमार, पुलिस इंस्पेक्टर वीर सिंह मुंडा, हरिहरगंज के थाना प्रभारी सुदामा दास दल बल के साथ मौके पर पहुंचे, लेकिन वे अभी तक जाम नहीं हटा पाए। सुबह आठ बजे से ट्रक चालकों ने फोर लेन जाम किया है। जाम के कारण आवागमन पूरी तरह से बाधित हो गया है। धन्यवाद।